Hello everyone, I am Apurva and welcome again to the CAR DYNASTY. So guys, finally all new Brezza को मार्केट के अंदर लॉन्च कर दिया गया है एंड मारुति ने ब्रेजा को एक मेजर अपडेट के साथ में लॉन्च किया है। नाउ इसके लॉन्च होते ही इसने कई सारे क्वेश्चंस को अराइज कर दिए हैं कि क्या ये सेगमेंट बेस्ड है और क्या ये सेगमेंट नंबर वन टाटा नेक्सॉन से बेटर होने वाली है। हमने देखा है कि पिछले कुछ दिनों में नेक्सॉन को काफ़ी अपडेट मिले हैं। आखिर दोनों में से कौन सी कार बेस्ट है एंड आपके लिए कौन सा कार एक बेटर ऑप्शन बन सकता है, इन्हीं सब चीज़ों को देखने के लिए आज की इस वीडियो में मैं दोनों ही कार के बीच में डिटेल कंपैरिजन करने वाली हूँ। पहली चीज़, अगर आप डीजल इंजन के सोच रहे हैं तो दोनों ही कार के बीच में बिल्कुल कंपैरिजन नहीं बनता है। डीजल इंजन के लिए आपको सीधे नेक्सॉन के ऊपर मूव करना पड़ेगा। तो ये कंपैरिजन दोनों ही कार्स के top model petrol manual dual tone के साथ कर रहे हैं। आइए फिर प्राइसिंग की बात करते हैं तो नेक्सॉन पेट्रोल वेरिएंट की प्राइस 7.54 लाख से शुरू होकर 12.55 लाख तक जाती है। वेयर एज जो नई वाली ब्रेजा है उसकी पेट्रोल वेरिएंट की प्राइस 8 लाख से शुरू होकर 14 लाख तक समथिंग जाती है। बाकी जो मैंने कंपेयर करने के लिए वेरिएंट ली है उसकी प्राइस स्क्रीन पे शो हो रही होंगी। सो, अब दोनों ही कार्स के इंजन स्पेक्स को देख लेते हैं तो नेक्सॉन को 1.2 लीटर टर्बो चार्ज 3 सिलेंडर रिवोट्रॉन इंजन मिल जाता है, जिससे कि 120 bhp की पावर और 170 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिल जाता है। वहीं ब्रेजा में नेक्स्ट जनरेशन के सीरीज 1.5 लीटर पेट्रोल इंजन मिल जाता है with 4 cylinder dual jet dual VVT वाली इंजन, जो आपने एक्सएल सिक्स और न्यू अर्टिगा में देखा है। अगर मैं बात करूँ इसके पावर फिगर की तो इसमें 102 bhp की पावर और 136 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिल जाता है। ट्रांसमिशन ऑप्शन को देखें तो दोनों ही कार्स को 6 स्पीड मैनुअल और 6 स्पीड ऑटोमेटिक गियरबॉक्स मिल जाता है। अगर मैं बात करूँ एवरेज की तो नेक्सॉन में A R I claim eighteen K M P L की माइलेज क्लेम की जाती है। वेयर एज आप न्यू वाली ब्रेजा में देखें तो इसके अंदर आपको 20.15 के एम पी एल की अप्रॉक्स माइलेज मिल जाएगी। नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ दोनों ही कार्स के डायमेंशन के बारे में तो लेंथ और व्हील बेस दोनों ही कार के ऑलमोस्ट सेम है, वो उतना नोटिसेबल नहीं है। अगर मैं बात करूँ हाइट और विड्थ की तो हाइट में नेक्सॉन ब्रेजा से पीछे निकल जाती है और विड्थ में नेक्सॉन ब्रेजा से आगे निकल जाती है। डायमेंशन आपको स्क्रीन पर शो हो रही होंगी, बाकी आप देख लो कौन कितनी ह्यूज है। अगर मैं बात करूँ दोनों ही कार्स के बूट स्पेस और ग्राउंड क्लियरेंस के बारे में तो नेक्सॉन को 350 लीटर की बूट स्पेस मिल जाती है, जो कि ब्रेजा में मिलने वाली बूट स्पेस से ज़्यादा है, यानी ब्रेजा में सिर्फ 328 लीटर की बूट स्पेस मिलती है। और ना ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें तो नेक्सॉन को 209 mm की ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाती है, वेयर एज ब्रेजा को समथिंग 200 mm की ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाती है। आगे बढ़ने से पहले आइए आपको एक ब्रेजा के एक मेजर अपडेट के बारे में बताते हैं। तो ब्रेजा को अब नया इलेक्ट्रिक सनरूफ मिल जाता है। हालांकि दोनों ही कार्स को सनरूफ मिलती है, लेकिन मारुति के हिस्ट्री में पहली बार ऐसे कोई कार है जिसके अंदर सनरूफ ऑफर की गई है। तो चलिए फिर अब दोनों ही कार्स के एक्सटीरियर लुक और एक्सटीरियर फीचर्स के बारे में बातें करते हैं। हालांकि अगर मैं बात करूँ इस दोनों कार्स के एक्सटीरियर लुक के बारे में तो ये आपकी पर्सनल चॉइस है कि आपको दोनों ही कार्स में कौन से ज़्यादा अट्रैक्ट करती है। वैसे अगर ब्रेजा के फ्रंट फेसिया को देखें तो इसे काफ़ी ज़्यादा मस्कुलर और बोल्ड लुक दिया गया है। अगर मैं दोनों ही कार्स के हेडलाइट की बात करूँ तो न्यू ब्रेजा को एलईडी प्रोजेक्टर हेडलैम्प मिल जाते हैं, वेयर एज जो नेक्सॉन है उसे हेलोजन प्रोजेक्टर बेस्ड लाइट मिल जाती हैं। वैसे फॉग लाइट को देखें तो नेक्सॉन में येलो लाइट्स मिल जाती हैं, लेकिन ब्रेजा में आपको व्हाइट लाइट के साथ में फॉग लाइट मिल जाती हैं। और ना दोनों ही कार्स को एलईडी डीआरएल्स तो मिल ही जाते हैं, लेकिन जो ब्रेजा में आपको डीआरएल्स मिलते हैं वो आपको ट्विन एलईडी डीआरएल्स मिलते हैं। प्लस नेक्सॉन को रेन सेंसिंग वाइपर्स और ऑटोमेटिक हेडलैम्प जैसे भी फीचर मिल जाते हैं। अदर फीचर्स की मैं बात करूँ तो दोनों ही कार्स को 16 इंच की अलॉयज मिल जाती है with the tyre section of two fifteen sixty R sixteen की। हालांकि अगर मैं एलॉयज़ के डिज़ाइन की बात करूँ तो जो नई वाली ब्रेजा है उसकी एलॉयज़ काफ़ी ज़्यादा ट्रेंडी लग रही है, काफ़ी ज़्यादा मॉडर्न लुक दे रही है। ये आपकी पर्सनल चॉइस है कि आपको किसकी एलॉयज़ ज़्यादा अच्छी लग रही हैं। दोनों ही कार को रूफ रेल्स मिल जाती हैं। अगर हम दोनों ही कार के रियर लुक को देखें तो ब्रेजा की जो रियर लुक है वो काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव दिख रही है, जस्ट because of इसकी न्यू टेल लैम्प की वजह से, जो कि काफ़ी अट्रैक्टिव है। क्योंकि अगर हम नेक्सॉन की अगर टेल लैम्प को देखते हैं तो थोड़ी सी आउटडेटेड लगती है, लेकिन दोनों ही कार्स को एलईडी टेल लैम्प्स मिल जाती है। अगर मैं अदर बेसिक फीचर की बात करूँ तो रियर वाइपर, डीफॉगर, वॉशर, ये सारे फीचर्स मिल जाते हैं। रियर कैमरा भी मिल जाती है नेक्सॉन को, लेकिन एक फीचर जो है वो ब्रेजा को सबसे अलग बनाती है, वो है इसका थ्री सिक्सटी व्यू कैमरा। और ना ब्रेजा में आप शार्क फिन एंटीना भी ऑफर कर दी गई है। इंटीरियर की तरफ बढ़ने से पहले अगर आपको वीडियो थोड़ी भी हेल्पफुल लग रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, because आपका एक सब्सक्राइब मुझे बहुत बहुत मोटिवेट करता है। तो सबसे पहले इंटीरियर कलर की बात करते हैं तो नेक्सॉन को व्हाइट एंड ग्रे कलर के थीम में इंटीरियर देखने को मिल जाता है एंड ब्रेजा में आपको ब्लैक एंड ब्राउन का थीम कॉम्बिनेशन देखने को मिल जाता है। सबसे पहले वैसे फीचर्स के बारे में बातें करते हैं जो कि दोनों ही कार्स में कॉमन है। तो दोनों ही कार्स को automatic climate control, height adjustable driver seat, cool glove box, Android Auto and Apple CarPlay का support, cruise control, connected car technology features, rear AC vent, electric sunroof, flat bottom steering wheel, fabric seat, ये सारे फीचर्स दोनों ही कार्स में कॉमन मिलते हैं। अदर फीचर्स की तरफ बढ़े तो नेक्सॉन को 7 इंच का ही टच स्क्रीन मिलता है हरमन की तरफ से, वेयर एज ब्रेजा में 9 इंच का smart play pro touch screen मिल जाता है। और ना ब्रेजा को और सारे फीचर्स मिल जाते हैं, जैसे पैडल शिफ्टर्स मिल जाते हैं इसके ऑटोमेटिक में, ऑटो I R V M मिल जाती है, वायरलेस चार्जिंग मिल जाता है, एज वेल एज इसको एच यू डी भी मिल जाता है जो कि सेगमेंट फर्स्ट फीचर है। एम्बिएंट लाइट मिल जाती है इसको, tilt and telescopic steering wheel adjustment मिल जाता है। प्लस विटारा ब्रेजा को सिंपल एनालॉग इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिल जाता है जो कि काफ़ी बेसिक दिखाई पड़ता है, मुझे लगता है बलेनो की तरह। अगर हम देखें नेक्सॉन में तो आपको उसके अंदर fully digital instrument cluster offer किया गया है। अब बात कर लेते हैं दोनों ही कार के म्यूजिक सिस्टम के बारे में। तो नेक्सॉन को टोटल 8 स्पीकर्स का साउंड सिस्टम मिल जाता है हरमन की तरफ से, जिसका ना साउंड क्वालिटी काफ़ी औसम होता है। अरकामिस के उतने अच्छे नहीं होते हैं जो कि ब्रेजा में ऑफर किए जा रहे हैं। तो ब्रेजा में 6 स्पीकर का साउंड सिस्टम आपको देखने को मिल रहा है जो कि अरकामिस के मिलेंगे। और ना मैं आपको एक और चीज़ बता दूं कि अगर आप नेक्सॉन में किसी एडिशन को परचेज करते हैं तो उसमें आपको कई सारे फीचर्स और मिल जाते हैं, जैसे वेंटिलेटेड सीट मिल जाती है, लेदर अपहोल्स्ट्री मिल जाती है, auto dimming I R V M, air purifier जैसे फीचर आपको उसके अंदर एक्स्ट्रा मिल जाते हैं। तो अब बात कर लेते हैं दोनों ही कार्स के सेफ्टी के बारे में। तो आप सबको पहले से पता है कि जो नेक्सॉन है उसने ग्लोबल एनकैप के क्रैश टेस्ट में टोटल फाइव स्टार स्कोर किया है। बात करें अगर ब्रेजा की तो इसे एक न्यू सुजुकी टेक प्लेटफॉर्म पर बनाई गई है। देखते हैं आगे क्रैश टेस्ट में कैसा स्कोर करने वाली है। आई होप कि अच्छा स्कोर करे। बाकी अगर सेफ्टी फीचर्स में देखें तो नेक्सॉन को रिवर्स कैमरा विथ गाइडेंस मिल जाता है, E S P, A B S with E B D as a standard मिल जाती है, roll over mitigation, dual airbags, ISOFIX child mount anchor and T P M S भी मिल जाती है। वेयर एज ब्रेजा को भी कई सारे सेफ्टी फीचर्स मिल जाते हैं जैसे six airbags, three sixty degree view camera, reverse parking camera, E S P, A B S with E B D, hill assist control जैसे फीचर्स आपको इसके अंदर मिल जाते हैं। बाकी अगर मैं बात करूँ दोनों ही कार के स्पेस की तो ये दूर से बताना मुश्किल है कि दोनों ही कार में से कौन सी ज़्यादा कार स्पेशियस है। बाकी अगर लेंथ और व्हील बेस को देखें तो ऑलमोस्ट सेम है, तो ऑलमोस्ट सेम ही स्पेस मिलता होगा। तो प्रैक्टिकली मैं भी आपको स्पेस का ज़रूर चेक करके बताऊंगी। जल्दी मैं इसका डिटेल रिव्यू अपने चैनल पर लेकर आने वाली हूँ। अगर मैं बात करूँ कि आपके लिए दोनों ही कार में से कौन सा एक बेटर ऑप्शन बन सकता है तो दोनों ही कार्स अपने आप में बेस्ट हैं। अगर हम लोग नेक्सॉन को देखें तो वो अभी इंडिया की मोस्ट सेलिंग एसयूवी है, एज वेल एज वो एक सेफ कार भी है क्योंकि अभी ब्रेजा की क्रैश टेस्ट रिपोर्ट नहीं आई है। तो अगर आप सेफ्टी कंसर्न है एज वेल एज आपको एक टर्बो पेट्रोल इंजन चाहिए तो आपके लिए एक नेक्सॉन बेस्ट ऑप्शन बन सकता है। वहीं अगर आपको कार एक पूरे फीचर से लेस चाहिए यानी आपको फीचर लोडेड चाहिए तो ब्रेजा आपके लिए एक बेस्ट ऑप्शन बन सकता है क्योंकि उसके अंदर अभी कई सारे मॉडर्न फीचर्स दे दिए गए हैं। बाकी ब्रेजा को एक न्यू इंजन भी मिल जाता है। आप दोनों ही कार की टेस्ट ड्राइव लीजिए और आप देखिए कि आपके लिए कौन सा बेस्ट ऑप्शन बन सकता है। सो, यही था आज का detail compare on Brezza 2022 and Nexon 2022। बाकी अगर आपको वीडियो थोड़ी भी हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Give it a big thumbs up and also do subscribe our channel. तो मिलते हैं जल्द फिर ब्रेजा के डिटेल रिव्यू के साथ में। जय हिंद, जय भारत।